आयुष्मान खुराना बेहद कम समय में बॉलीवुड में अपने अभिनय की धाक जमाने वाले अभिनेता हैं। आज आपको बताएँगे क्यों आयुष्मान की दादी ने उन्हें थप्पड़ जड़ दिया था। उससे पहले जानते हैं आयुष्मान खुराना के बारे में, जिनका नाम पहले निशांत खुराना था, बाद में उनके पिता ने बदलकर आयुष्मान खुराना कर दिया था। आयुष्मान का जन्म 14 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को चंडीगढ़ में हुआ था। उनके पिता पी खुराना चंडीगढ़ के मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं। जब आयुष्मान चार साल के थे तो वो फैमिली के साथ माधुरी दीक्षित स्टारर तेजाब फ़िल्म देखने गए थे। माधुरी दीक्षित का बुखार उन्हें ऐसा चढ़ा कि घर आकर अपनी दादी से कहने लगे, दादी, मुझे भी एक्टर बनना है। बस फिर क्या था, दादी ने जड़ दिया थप्पड़। लेकिन आयुष्मान के सर पर एक्टर बनने का भूत सवार हो चुका था। सबसे पहले उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में थिएटर ज्वाइन किया, कई स्ट्रीट प्लेस किए, फिर अपने करियर की शुरुआत रेडियो जॉकी के रूप में की, लेकिन अभी भी मशहूर नहीं हुए थे। रोडीज़ का दूसरा सीज़न जीतने के बाद उन्हें लोग पहचानने लगे। फिर उन्हें बॉलीवुड से कई ऑफर्स आए, लेकिन अपना करियर शुरू करने के लिए उन्होंने पाँच फ़िल्में रिजेक्ट कर दी। आखिरकार उन्हें एक फ़िल्म पसंद आई और 2012 में Vicky Donor फ़िल्म से अपने करियर की शुरुआत की। उसके लिए उन्हें फ़िल्म फेयर अवार्ड भी मिला। Vicky Donor में अभिनय करने के साथ साथ उन्होंने सिंगिंग में भी हाथ आजमाया, इसमें भी उन्हें सफलता मिली। 2019 में रिलीज़ हुई फ़िल्म Andhadhun के लिए नेशनल अवार्ड फ़िल्म से नवाजा गया। एक्टिंग के साथ साथ आयुष्मान खुराना पोयम लिखने का भी शौक रखते हैं। डायरेक्टर सुजीत सिकार को अपना गुरु मानते हैं। एक अवार्ड शो के दौरान उन्होंने करण जौहर से नंबर मांगा था, जो कि उन्हें बाद में पता चला कि करण जौहर ने उन्हें नंबर गलत दिया था, क्योंकि करण जौहर नए एक्टर्स को अपना नंबर नहीं देते हैं। आयुष्मान खुराना अपनी सफलता के संघर्ष पर एक बुक भी लिख चुके हैं, जिसका नाम cracking the code my journey to Bollywood है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।